नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है pradeep chauhan और आप देख रहे हैं मेरा चैनल khabarhaat। बात समझनी है तो पूरी सुननी होगी और उसके लिए आपको मेरा चैनल सब्सक्राइब करना होगा। दोस्तों, कहते हैं कि इंसान जो बोता है वही काटता है और ये किसी एक के लिए लागू नहीं होता, ये इंसान की या मानव के हर श्रेणी पर लागू होता है। वो चाहे नौकरी करता हो, चाहे व्यापार करता हो या राजनीति करता हो, जो इंसान बोता है वही काटता है। या यूं भी कह सकते हैं आप इसको दूसरी भाषा में कि जो इंसान दूसरों के लिए खड्डा खोदता है, एक दिन उसके लिए खुद के लिए भी खड्डा खोद जाता है। जी हाँ, ऐसा ही कुछ फिलहाल कांग्रेस के उन नेताओं के साथ आने वाले वक्त में होने वाला है जो पद और किसी और लालच में पार्टी छोड़कर बीजेपी में शामिल हो गए थे। जी हाँ, उस कांग्रेस को छोड़कर जिस कांग्रेस ने उन्हें बनाया, यहाँ तक पहुँचाया, जब बात उस पार्टी के साथ खड़े होने की आई तो ये नेता लोग पद और लालच के चक्कर में बीजेपी को, कांग्रेस को डूबता जहाज समझकर बीजेपी की नैया पे सवार हो गए। लेकिन आपको मालूम है कि जब जहाज़ डूबने वाला होता है तो सबसे पहले उस जहाज़ से चूहे भागते हैं, लेकिन बीजेपी नाम के इस जहाज़ से उन चूहों को भगा के किया जा रहा है कि जिन चूहों के वजह से इस जहाज़ के डूबने का खतरा है, और वो चूहे हैं जो कांग्रेस छोड़कर बीजेपी में शामिल हुए। आप सोच रहे होंगे कि मैं ऐसा क्यों कह रहा हूं। मेरे ये कहने की वजह है। सबसे बड़ी वजह तो है राहुल गांधी की भारत जोड़ो यात्रा। जी हाँ, भारत जोड़ो यात्रा को जो मोमेंटम मिला, ना बीजेपी ने सोचा था, मैं तो कहता हूं कांग्रेस ने भी नहीं सोचा था कि इतना जनसमर्थन या इतना लोगों का प्यार इस यात्रा को मिलेगा। शायद राहुल गांधी ने खुद भी ये महसूस नहीं किया था कि उन्हें इतना समर्थन मिलने वाला है, और ये बात वो कहते भी हैं।
राहुल गांधी जी के बारे में तमामों झूठ परोसे गए भारतीय जनता पार्टी की ओर से इस यात्रा को लेकर। आज नौ सिलसिलेवार तरीके से झूठ का पर्दाफाश करने का वक्त है। पहला झूठ था, बहुत बढ़िया पांच सितारा होटल जैसे कंटेनर है, बुनियादी सुविधा के कंटेनर है जहां पे आठ से बारह लोग रहते हैं, वीडियो पर वो कैद हो चुका है। दूसरा झूठ स्मृति ईरानी ने बोला, विवेकानंद जी की प्रतिमा का नमन नहीं किया था। विवेकानंद जी की प्रतिमा का नमन भी हुआ था और उनकी परिक्रमा भी हुई थी, वीडियो और तस्वीर दोनों सामने आई। तीसरा झूठ, राहुल गांधी जी भाषण नहीं देते और प्रेस वार्ता नहीं करते। आठ प्रेस वार्ता अभी तक कर चुके हैं और भी करेंगे, तमाम वो भाषण देते हैं जिससे मोदी जी की नींद उड़ जाती है। यह अलग बात है कि मोदी जी ने साढ़े आठ साल में एक भी प्रेस वार्ता नहीं करी। राहुल जी दक्षिण के मंदिर में नहीं गए, ये चौथा झूठ बोला गया। आंध्र प्रदेश में, कर्नाटक में, केरल में, तेलंगाना में, महाराष्ट्र में, हर उस मंदिर, हर उस जगह राहुल गांधी जी गए जहां पर मनुष्य आस्था के रूप में जाते हैं। यह अलग बात है कि भारतीय जनता पार्टी ना इस देश की संस्कृति समझती है, ना तमाम मठों और मंदिरों के बारे में जानती है। दूसरा झूठ बोला गया, राहुल गांधी जी की सभा में पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे लगे। IT cell ने ही कांग्रेस जिंदाबाद को पाकिस्तान जिंदाबाद तोड़ मरोड़ के प्रस्तुत किया था, हमने इसके खिलाफ एफआईआर भी करी। छठा दूत झूठ बोला गया, राहुल गांधी जी ने नर्मदा की आरती उल्टी करी थी। आरती बिल्कुल ठीक करी थी, ऐसे करी जाती है आरती क्योंकि कैमरे पर वो उल्टी नजर आती है। तो ट्रोल तब चुप हुए जब मोदी जी की आरती की तस्वीरें सामने आ गई और महामानव भी वैसे ही करते दिखे जैसे जैसे राहुल जी कर रहे थे। राहुल गांधी जी पाकिस्तान जिंदाबाद कहने वाली लड़की से मिले। जी नहीं, पाकिस्तान जिंदाबाद कहने वाली लड़की का नाम अमूल्या लियोना था। राहुल गांधी जी मीवा अंद्रोलिया से मिले जो केरल में स्टूडेंट यूनियन लीडर है। शराब पीकर भारत यात्री निकले, ये आठवां झूठ बोला गया। असलियत तो ये थी कि ये कोल्लम में चाय पीकर निकलते हुए लोगों का वीडियो और तस्वीरें थी। हमने जीपीएस के माध्यम से दुकान का नाम भी शेयर कर दिया। जितेंद्र सिंह जी राहुल गांधी जी के जूते के फीते बांध रहे थे। जी नहीं, वो अपने खुद के जूते के फीते बांध रहे थे, उन्होंने भी स्पष्टीकरण दिया है और ट्विटर ने भी इस खबर को झूठा साबित कर दिया है। भाजपा के अलावा इन झूठी खबरों को बढ़ाने का काम मीडिया के तमाम चरण चुंबक करते हैं, लेकिन असलियत यह है कि एक आदमी तपस्या पर निकला हुआ है और वो लोगों का आंसू पोंछ रहा है, लोगों को गले लगा रहा है और यही भारत जोड़ो यात्रा है। मोदी जी आप भी जुड़ जाइए, आपके अंदर की कलुषता और वैमनस्य खत्म हो जाएगा।
भारत जोड़ो यात्रा तो थी पहली वजह। दूसरी वजह थी हिमाचल में बीजेपी की हार और कांग्रेस की जीत। जी हाँ, आप कहेंगे कि गुजरात में तो बीजेपी जीती है, कांग्रेस हारी है। जी हाँ, वो गढ़ था उनका, अपना गढ़ था बीजेपी का। मैंने पहले भी कहा कि अगर बीजेपी गुजरात हारती तो मेरे ख्याल से लोकसभा चुनाव से ज़्यादा बड़ी हार उसको गिना जाता है, क्योंकि वहाँ से प्रधानमंत्री और गृह मंत्री खुद उसी राज्य से आते हैं और देश के दो धनाढ्य सेठ जो इस देश को चला रहे हैं, जो राहुल गांधी जैसा कहते हैं, वो भी दोनों उसी राज्य से आते हैं। अगर चार लोग जो इस देश को चला रहे हैं, अगर वहाँ उस राज्य को, अपने राज्य को ना जीत पाएँ, तो फिर आप सोच सकते हैं कि उनकी इज्जत पे कितना बड़ा बट्टा लगता। तो इसलिए गुजरात तो बीजेपी का जीतना तय था, इसलिए वहाँ पर ज़्यादा कुछ उथल-पुथल या ज़्यादा कुछ हेरफेर नहीं हुआ। लेकिन फ़र्क पड़ा हिमाचल से। हिमाचल ने दरअसल देश को बता दिया कि देखिए, बीजेपी को हराया जा सकता है और बहुत आराम से हराया जा सकता है, बस समझदारी की ज़रूरत है। दरअसल पिछले आठ सालों में हो क्या रहा था, बीजेपी लगातार क्यों जीतती आ रही थी? इसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि बीजेपी अपने हिसाब से नैरेटिव सेट करती थी और जो उनकी अपोजिशन पार्टी होती थी, चाहे वो रीजनल पार्टी है चाहे कांग्रेस है, वो उसी नैरेटिव के चारों तरफ अपने चुनाव प्रचार का पूरा तामझाम बुनती थी। और ऐसे में फ़ायदा हमेशा बीजेपी को होता था, क्योंकि बीजेपी जो नैरेटिव सेट करती है वो प्रधानमंत्री मोदी के इर्द गिर्द नैरेटिव सेट करती है, उनकी ब्रांड वैल्यू के आसपास नैरेटिव सेट करती है, उनकी इमेज के आसपास अपना नैरेटिव सेट करती है। अगर ऑपोजिशन भी उसी नैरेटिव पर इलेक्शन लड़ने लगता है तो वो सीधा सीधा तौर पे बीजेपी के हाथों खेलने लगता है। जब आप बीजेपी के हाथों खेलोगे तो हारोगे तो ज़रूर, सिर्फ एक एक्सेप्शन है, वो है वेस्ट बंगाल। वेस्ट बंगाल में ममता बनर्जी ने जो माँ माटी और मानुष का मुद्दा छेड़ा, अपने और बाहर का मुद्दा छेड़ा, उस पर जो है वो बीजेपी को मात देने में कामयाब हो गई। लेकिन उसके बावजूद हमें ये नहीं भूलना चाहिए कि बीजेपी पाँच साल पहले तक वहाँ तकरीबन तकरीबन ना के बराबर थी और पाँच सालों में ही आज इस पोजीशन पे है कि ममता बनर्जी को एक थ्रेट है बीजेपी से वेस्ट बंगाल में। इसलिए कहा यह जा रहा है कि सेंट्रल के तौर पर ममता बनर्जी बीजेपी के साथ आना चाहती है, लेकिन राज्य के तौर पर वो दोनों अपोजिशन में ही रहेंगे। तो यहाँ तक आप सोचिए ममता बनर्जी को बीजेपी ने झुका दिया तो वो भी एक तारीफ के काबिल कदम तो बीजेपी का ज़रूर है। लेकिन बात आई हिमाचल की। हिमाचल में कांग्रेस ने इस बात को समझा कि बीजेपी के नैरेटिव से बाहर निकलना बहुत ज़रूरी है अगर बीजेपी को मात देनी है। इसलिए कांग्रेस ने मुद्दे उठाए लोकल। मैं ये लोकल मुद्दे भी नहीं कहूँगा, मुद्दे तो सारे राष्ट्रीय थे क्योंकि बेरोजगारी, महंगाई और ये सब तो राष्ट्रीय मुद्दे हैं, उनको लोकलाइज किया। जी हाँ, लोकलाइज मुद्दों के साथ उनको जोड़ा, जैसे कि ओपीएस के साथ जोड़ा, या जैसे जो हिमाचल में जो सैनिक हैं, जो सैनिक जिन घरों से सेना में नौकरी करने वाले लोग हैं उनके साथ जोड़ा। इस तरह राष्ट्रीय मुद्दों को लोकलाइज करके बीजेपी के नैरेटिव के खिलाफ अपना एक नैरेटिव सेट किया और बीजेपी को उस नैरेटिव के चारों तरफ लड़ने को मजबूर किया। इसलिए पहला ऐसा राज्य मुझे पिछले आठ सालों में लगा जहां बीजेपी कांग्रेस के हाथों खेली, कांग्रेस के सेट किए गए नैरेटिव के हिसाब से चुनाव लड़ी और इसीलिए बीजेपी को हार मिली। लेकिन हम सब जानते हैं कि बीजेपी एक ऐसी पार्टी है जो 24 इंटू सेवन चुनावी मोड पर रहती है और तुरंत जैसे ही हिमाचल में हार मिली बीजेपी इससे सबक लेने पे लग गई और बीजेपी इस पर काम करना शुरू कर चुकी है। और सबसे पहला उनकी जो प्रयोगशाला मानी जा रही है वो मानी जा रही है मध्य प्रदेश। जी हाँ, कर्नाटक में पहले चुनाव है, जाहिर सी बात है, लेकिन मध्य प्रदेश क्योंकि हिंदी पार्टी क्षेत्र है, हिंदी बेल्ट है, वहाँ पर साख थोड़ा ज़्यादा दाव पर है, और ख़ास करके क्योंकि वहाँ सरकार कैसे बनी थी मार्च 2020 में वो हम सब जानते हैं कि कांग्रेस के 21 विधायक ज्योतिरादित्य सिंधिया के साथ लालच में पार्टी छोड़कर चले गए थे और बीजेपी में शामिल हो गए थे। बनी बनाई लोगों की चुनी हुई कांग्रेस की सरकार को गिराया गया, कमलनाथ की सरकार को गिराया गया और बीजेपी की सरकार को बनाया गया। रातों रात शिवराज सिंह चौहान को फिर से मुख्यमंत्री बनाया गया। तो जाहिर सी बात है वहाँ थोड़ी सी ज़्यादा तकलीफ में है बीजेपी, क्योंकि वहाँ पर सरकार की साख भी बहुत गिरी हुई है, क्योंकि लोग मानते हैं कि ये लोगों की चुनी हुई सरकार नहीं है, ये खरीद फरोख्त से चुनी हुई सरकार है। इसलिए बीजेपी को लग रहा है कि लोगों के अंदर जो एंटी इनकम्बेंसी है वो बहुत ज़्यादा है मध्य प्रदेश में बनिस्बत किसी और राज्य सरकार के। कर्नाटक में भी है, कर्नाटक में लेकिन भ्रष्टाचार है। यहाँ पर बीजेपी में भ्रष्टाचार के अलावा भ्रष्टाचार से ज़्यादा ये मुद्दा सरकार के खिलाफ या बीजेपी के खिलाफ जा रहा है कि यहाँ पर जोड़ तोड़ से सरकार बनाई गई है, लोग इस पर रोज़ाना बात करते हैं।
अब जाहिर सी बात है कि अगर मध्य प्रदेश में ऐसी स्थिति है तो बीजेपी कुछ ना कुछ तो करेगी ताकि चुनाव जीता जा सके या चुनाव जीतने की कोशिश की जा सके। तो इसलिए माना यह जा रहा है कि सबसे पहले जो मध्य प्रदेश में बीजेपी करने वाली है वो पहला कदम तो ये है कि जो गुजरात की तरह पूरी की पूरी सरकार बदली जा सकती है मध्य प्रदेश में भी, मुख्यमंत्री से लेकर मंत्रियों तक। अगर मुख्यमंत्री नहीं भी बदले जाते तो बहुत सारे मंत्री बदले जाएंगे और उसमें ज़्यादातर वो लोग हैं जो कांग्रेस छोड़कर बीजेपी में गए थे और फिर चुनाव जीतकर बीजेपी के कोटे से अभी मंत्री हैं या किसी बोर्ड के अध्यक्ष हैं, किसी निगम के अध्यक्ष हैं। इस तरह के तकरीबन 10 लोग हैं जिनकी कुर्सी खतरे में है। सबसे पहला कदम तो उनके जो बुरे वक्त या बुरे दिन का जो शुरुआत है वो यहीं से होने वाली है। उसके बाद बीजेपी के इंटरनल जो रिपोर्ट है वो ये बताती है कि तकरीबन बीजेपी ने ओवरऑलिंग जो शुरू की है मध्य प्रदेश में, माना यह जा रहा है कि ज़्यादातर मतलब 90% से ज़्यादा डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट जो हैं, उनके ज़िला अध्यक्ष जो हैं, वो 35 साल से कम उम्र के बीजेपी ने वहाँ पर चुने हैं। उन सभी ज़िला अध्यक्ष और मंडला अध्यक्षों की रिपोर्ट में माना यह जा रहा है कि ये कहा जा रहा है कि वो चाहते हैं कि कम से कम कम से कम 55% सिटिंग एमएलएज की टिकट बदली जाए अगले चुनाव में, या जो पिछली बार हार गए थे उनका चेहरा भी बदला जाए, उनकी जगह कोई नए चेहरे दिए जाएं। तो, तो टोटल मिला के तकरीबन 55% ऐसे चेहरों के बदलने की बीजेपी सोच रही है। और इनमें वो 21 के 21, जी हाँ 21 के 21 विधायक हैं कांग्रेस के जो बीजेपी में शामिल हुए थे, उन सभी की टिकट बदले बदलने की मांग की जा रही है। उन सभी की टिकट बदले बदलने की आशंका जो है वो बनी हुई है। टिकट बदलने की क्या, टिकट कटने की कहूँगा मैं, कुछ लोगों की बदली जा सकती है, एक दो लोगों की सीट इधर से उधर की जा सकती है, लेकिन ज़्यादातर की कह रहे हैं कि टिकट शायद कट जाएगी 2023 के विधानसभा चुनाव में। तो इसलिए मैं कह रहा था कि जो कांग्रेस छोड़ के गए थे लालच में, उनका बुरा वक्त शुरू हो चुका है। अब आप दूसरी तरफ उनके सरगना को देखिए, ज्योतिरादित्य सिंधिया। शायद दुनिया में किसी भी देश के पहले ऐसे मंत्री होंगे जो हैं तो मंत्री, नागरिक उड्डयन मंत्री, लेकिन ऐसा मंत्रालय उनके पास है जिसकी अपनी एक भी एयरलाइंस नहीं है। जी हाँ, ये तो वही बात हो गई कि बिना रेल का रेल मंत्री या बिना फाइनेंस का फाइनेंस मिनिस्टर। उसी तरह से एक भी एयरलाइंस नहीं है, लेकिन कहने को है उड्डयन मंत्री, यानी सिर्फ नाम के मंत्री। ये दुनिया में मुझे नहीं मालूम, मेरी मेरी नॉलेज में तो नहीं है कि कहीं कोई ऐसा कोई मंत्री होगा जिसका अपने मंत्री जिस चीज़ का है वो उनके पास, उस डिपार्टमेंट के पास उसका कंट्रोल ही नहीं है। ज्योतिरादित्य सिंधिया फिलहाल मुझे मंत्री से ज़्यादा एक मैनेजर के तौर पे ज़्यादा महसूस होते कि जितने भी प्राइवेट एयरलाइंस है उनके साथ समन्वय बिठाना है, या मैनेजर से ज़्यादा आप कोऑर्डिनेटर भी कह सकते हैं कि सरकार और प्राइवेट एयरलाइंस के बीच में कोऑर्डिनेटर का काम कर रहे हैं वो, क्योंकि मंत्री हैं तो नाम के मंत्री है, इसलिए मंत्री पद उनके साथ जुड़ा हुआ है, मंत्री शब्द जुड़ा हुआ है। अदरवाइज़ जब तक एयर इंडिया थी, इंडियन एयरलाइंस थी, डिपार्टमेंट मंत्रालय के पास, तब तक आप कह सकते थे कि हाँ ये मेरे मंत्रालय के अंडर आता है, लेकिन अब तो दिखाने के लिए कुछ है ही नहीं। नाम के मंत्री है और ये भी कैबिनेट मंत्री जो है, इसको तो कोई एक चेयरमैन, जिस तरह मुझे लगता है कि अगर अगली बार मोदी सरकार रिपीट हुई या कोई और सरकार को किसी की भी आई, हो सकता है ये उड्डयन मंत्रालय ही किसी और मंत्रालय में मर्ज कर दिया जाए। इसलिए जो मैंने पहले कहा ना, कहते हैं कि जो बोएगा वही काटेगा। आपने बोया था, आपने अपनी पेरेंटल पार्टी को छोड़ा था और जिसके लिए छोड़ा था, जाहिर सी बात है जब खतरा महसूस होगा तो सबसे पहले आप ही को वो जहाज़ से धक्का देंगे, क्योंकि अपने लोगों को तो धक्का देंगे नहीं। आप पे जब आप अपनी पेरेंटल पार्टी को छोड़ के उस पार्टी में जा सकते हैं तो वो पार्टी आप पे कैसे विश्वास करे? वो पार्टी को नहीं लगेगा कि आप, हो सकता है कि कल को वक्त बदलने पर आप इसे छोड़ के फिर वापस उसी पार्टी में चले जाएं या किसी तीसरी पार्टी में चले जाएं। तो ये तो हमेशा रहता है और राजनीति में वैसे भी विश्वास का कोई विश्वास नहीं होता। जी हाँ, राजनीति में विश्वास करने वाले को हमेशा से बेवकूफ़ समझा जाता है और कहा जाता है कि जिसने भी राजनीति में किसी पे विश्वास किया उसने हमेशा धोखा ही खाया है। कांग्रेस ने इन लोगों पे विश्वास किया था, अब ये बीजेपी पे विश्वास करके उधर चले गए थे, पालट पलट दिया था। लेकिन आपको मालूम है अब जब वहाँ से इनके विश्वास को लात पड़ेगी तो ना ये घर के रहेंगे ना घाट के रहेंगे। अभी तो शुरुआत है ये, अभी मध्य प्रदेश से शुरुआत है। अब आप आगे आगे देखिए, 2024 के चुनाव में देखिएगा, जो कांग्रेस छोड़ के बीजेपी की टिकट पे आज सांसद बन के बैठे हैं, उनमें से भी बहुत सारे लोगों की टिकटें कटेंगी। या बहुत सारे लोग तो ऐसे हैं जो किसी वक्त कांग्रेस में तूती बोला करती थी जिन लोगों की, वो आज कहाँ है किसी को नहीं मालूम। इसके लिए मैं उदाहरण आपको हरियाणा का देता हूँ। हरियाणा में chaudhary virender singh मुख्यमंत्री पद के दावेदार हुआ करते थे कांग्रेस में, rao birender singh मुख्यमंत्री पद के दावेदार हुआ करते थे। शुरू शुरू में बीजेपी ने अपने पहले सरकार में खूब उनकी आओ भगत की, लेकिन आज वो दोनों कहाँ हैं किसी को मालूम भी नहीं है। नेशनल मीडिया में तो छोड़िए, लोकल मीडिया में भी उनकी खबर नहीं रहती। तो ये एक, ये तो सिर्फ दो एग्जाम्पल है, ऐसे बहुत सारे एग्जाम्पल है। 2024 तक देखिएगा आप, बहुत सारे लोग खुड्डे लाइन लगेंगे, तब उन्हें याद आएगी कि कांग्रेस आखिर कांग्रेस होती है। आज के वीडियो में इतना ही। प्रदीप चौहान को दीजिए इजाज़त। उम्मीद करता हूँ आपको पसंद आएगा। पसंद आएगा तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और हाँ, कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर कीजिएगा। नमस्कार।